इस वक्त की एक और बड़ी खबर, भारत बंद की वजह से दिल्ली गुरुग्राम बॉर्डर पर बहुत बड़ा जाम लग गया है। गुरुग्राम में कई किलोमीटर लंबा जाम लगा है। इस वक्त आप देख रहे हैं जो टोल प्लाजा है जहां पर बॉर्डर पड़ता है दिल्ली और गुरुग्राम का, वहां गाड़ियों की लंबी कतार है और इसमें ज्यादातर गाड़ियां एयरपोर्ट से होती हुई यहां पहुंचती हैं, दिल्ली से यहां पहुंचती हैं। इसमें ज्यादातर लोग कामकाजी लोग हैं जो दफ्तरों के लिए निकले होंगे। और आप देखिए कि ठीक बॉर्डर पर एक लंबा जाम लगा हुआ है। अमूमन यहां पर भीड़ होती है, लेकिन इतने लंबी कतारें नजर नहीं आती गाड़ियों की। और जिस तरह से भारत बंद का ऐलान हुआ है, जो उपद्रव हुआ था, उसके बाद से लगातार जो पुलिस है वो एहतियात बरत रही है, चेकिंग की जा रही है कि उपद्रवी कहीं ना घुस आए और हंगामा शुरू कर दे। और यही वजह है कि चेकिंग के चलते बैरिकेडिंग जो लगाई गई हैं दिल्ली और गुरुग्राम बॉर्डर पर, उसके मद्देनजर लंबा जाम लगा है इस वक्त दिल्ली गुरुग्राम बॉर्डर पर। जो लोग दिल्ली से गुरुग्राम की ओर जा रहे हैं उनके लिए बेहद ही अहम खबर है कि आपको लंबे ट्रैफिक से दो चार होना पड़ेगा। अगर आप दफ्तरों के लिए निकल रहे हैं तो भी इस हिसाब से निकलिए कि आपको ट्रैफिक जाम में फंसना हो सकता है, जिसमें लंबा वक्त लग जाएगा, आधे घंटे का भी वक्त आपको लग सकता है सिर्फ कुछ ट्रैफिक को क्रॉस करने के लिए। दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि दूसरी लाइन पूरी तरह से खाली है, लेकिन जिस बॉर्डर से दिल्ली से एंट्री हो रही है वहां पर आप देखिए कि कितनी बड़ी तादाद में गाड़ियां एक के पीछे एक नजर आ रही हैं। जहां तक भी आपकी नजर जाएगी आपको सिर्फ और सिर्फ गाड़ियां नजर आ रही हैं। कुल मिलाकर एक किलोमीटर लंबा यह जाम नजर आ रहा है। हो सकता है उससे ज्यादा कहीं हो, क्योंकि तस्वीरों में साफ नजर नहीं आ रहा कि कितना लंबा जाम है, लेकिन साफ दिख रहा है कि एक किलोमीटर लंबा जाम तो लग चुका है यहां पर। भारत बंद की वजह से देश भर में सुरक्षा इंतजाम सख्त है। सबसे ज्यादा सख्त पहरा लगाया गया है पटना में। चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बलों के जवान तैनात हैं। पिछले चार दिनों से बिहार में हिंसा हुई है। पटना जिले में काफी तोड़फोड़ हुई, ट्रेनों में आग लगाई गई। पिछले एक्सपीरियंस को देखते हुए पुलिस भी एहतियात बरत रही है। झारखंड में भी भारत बंद की वजह से खास इंतजाम किए गए हैं और चेकिंग की जा रही है। पश्चिम बंगाल की भी आप तस्वीर देख रहे हैं, जहां पर भी पुलिस मुस्तैद है। हालांकि अगर कंपेयर किया जाए झारखंड से या फिर बिहार से, तो बंगाल में इस वक्त जो आप देख रहे हैं हालात ज्यादा सामान्य नजर आ रहे हैं। वहां पर उस तरह का असर नहीं दिख रहा है जितना खासतौर पे बिहार और रांची में देखने को मिल रहा है। और बिहार में होना लाजमी इसलिए हो जाता है क्योंकि यहां पर एक दो नहीं बल्कि दस से ज्यादा ट्रेनें फूंकी गई थी, जिसके बाद अब पूरी तरह से कड़ाई से जो पुलिस है वहां पर काम कर रही है। जो कोचिंग सेंटर्स थे जिनके मालिकों ने लोगों को भड़काया था, स्टूडेंट्स को भड़काया था, उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है और साथ ही साथ पुलिस फोर्स तैनात की गई है जिससे कि कोई पब्लिक प्रॉपर्टी और प्राइवेट प्रॉपर्टी को नुकसान ना पहुंचा सके। रांची में भी आप देख रहे हैं आज स्कूलों को बंद रखा गया है भारत बंद के कॉल को देखते हुए। और तीसरी तस्वीर आप सिलीगुड़ी की देख रहे हैं।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।